सो गाइस तो कैसी है मेरी लेजी Public तो आज अपन खेलने वाले हैं Shinchan का एक न्यू गेम और इस गेम को भी भाई मैं फर्स्ट बार खेलने जा रहा हूँ, मुझे भी नहीं पता ये गेम कैसा होगा।
ठीक है, समझ गया।
अरे भाई इसमें मिशन आया है सेव शीरो, मतलब अपन को शीरो को बचाना है। ओ भाई यार एक नंबर ग्राफिक यार, Shinchan भी बहुत ज़्यादा ही क्यूट लग रहा है। अरे ये Shinchan का घर है।
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
अरे घर को छोड़ो यार, घर तो बाद में भी देखते रहेंगे, पहले अपन को शीरो को ढूंढना है। शीरो का घर पीछे हमेशा रहता है। ये रहा भाई, ये मिल चुका मेरे को घर, शीरो का घर। शीरो का घर तो मिल गया है, मगर अब शीरो नहीं दिख रहा है यार, कहाँ अंदर जाकर देखता हूँ, यहीं कहीं छुपा होगा। शीरो कहाँ पे हो तुम?
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
शीरो को ढूंढते ढूंढते मैं खुद फंस गया, चलो निकल तो गया। और भाई इस गेम को बनाया है games of vaibhav ने, इनका भी चैनल सब्सक्राइब कर दो, लिंक इन डिस्क्रिप्शन।
ओके।
भाई यार गेम बहुत ज़्यादा ही हार्ड लगने लगा है मुझे, शीरो भी नहीं मिल रहा तो और कैसे मिशन मैं पूरे करूंगा। ओ भाई ये चमकीला सा क्या है यार, इसके पास जाके देखते हैं यार ये क्या है। ये कुछ छड़ी टाइप की दिख रही है, इसको अपन ले सकते हैं क्या? मुझे लगता है शीरो हमारे पास जरूर आ जाएगा क्योंकि हमारे पास आ चुकी है ये छड़ी। अब शीरो तो घर पे मिल नहीं रहा है तो क्या पता वो बाजू वाली आंटी के घर में हो या फिर रोड में वो घूम रहा होगा। और रोड की तरफ वही मुझे जाना पड़ेगा क्योंकि जब से गेम खेल रहा हूँ यहाँ पे कोई भी नहीं दिखा है मुझे। अरे ये कौन है? अरे ये तो buri buri zaemon है, ये हमसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा है। क्या लिखा है इसमें? बुरी बुरी ऑफर्स, इसमें हमको हेल्थ मिल जाएगी और अदर जो भाई इसमें काम की चीज़ है वो भी सब मिल जाएगी।
पैसा ही पैसा होगा।
अरे ये कौन जा रहा है? लगता है ये नैनी है। नैनी रुको मैं आ रहा हूँ, यहाँ पे मेरे को शीरो नहीं मिला, तुमने शीरो को कहीं देखा है? एक मिनट, ये तो नैनी नहीं लग रही, नैनी की जगह लगता है ये और कोई भी है। इसको अपन पहले खत्म कर देते हैं। ये मरती क्यों नहीं यार, बड़ी ढिटी है, मर जा मर जा। ऐसा तो नहीं इसने चमन प्रास खा के आई होगी पतंजलि वाले का, ये मरती क्यों नहीं यार, बड़ी ढिटी है ये। अरे इसने मेरे को भी मारने लगी, रुक जा तेरे को बताता हूँ। ले मर गई यार। ये कौन निकला जा रहा है मेरे बाजू से? buri buri zaemon 2.0। ओ भाई यहाँ पे quantum robot को भाई बांध के रखे हैं, मतलब इसको बंदी बनाए, इसको हमें बचाना पड़ेगा। अरे भाई buri buri zaemon की पूरी गैंग आ चुकी है यार, कैक्टस भी पीछे से मारा जा रहा है। और जो हमारा buri buri zaemon है वो देखो हमें खड़े होकर देख रहा है, हमें बचा भी नहीं रहा है। मैं यहाँ पे खत्म हो गया। तो हमने फिर से एक बार गेम को स्टार्ट कर लिया और ये देखो इनकी फिर से टीम आ चुकी है। और जो हमारा buri buri zaemon है वो कहाँ रहता है, कहाँ लापता हो जाता, कुछ भी नहीं पता यार। कैक्टस कितना गंदा मार रहा है, सर में पकोड़े उगा दिया उसने। भाई देखो अपने यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे तब भी नहीं भाग पा रहे। जल्दी से यहाँ से निकलना पड़ेगा, नहीं तो लोग एक ही बार में खत्म कर देंगे। कितने ढिटे हैं यार, इन लोग पीछा नहीं छोड़ते, पीछे पीछे भी आए जा रहे हैं। ये देखो पहले तो इसको खत्म करने की सोच रहा था मगर रहने दो यार।
शाबाश बेटा।
शीरो को ढूंढते ढूंढते एक गेम भी हार गया हूँ, देखते हैं इस घर में कहीं होगा। अरे वाह Shinchan की गड्डी यार, यहाँ Shinchan की गड्डी है, इसकी साइकिल है ये। इसको चला के देखता हूँ, क्या पता मेरे से चलाते बन जाए। हाँ बन तो रही है। इसको मोड़ते कैसे यार ये भी नहीं पता भाई। इसका ये रिवर्स गियर कहाँ पे, ये उतर क्यों जाता है यार बार बार। इसको भाई रिवर्स गियर में कैसे डाले? हाँ समझ गया यार इसको कैसे चलाना है। तो चलो हमें साइकिल भी मिल चुकी है और इससे हमारा काम हो चुका है आसान, क्योंकि भाई साइकिल से अपन बहुत तेजी से भागेंगे।
अच्छा।
यार शीरो को इस साइकिल से भी ढूंढ नहीं पा रहे यार, कहाँ चला गया ये। एक मिनट भाई, ये पीछे कौन सा चमकीला पदार्थ छूट गया, एक बार उतर के देखता हूँ ये क्या है। मुझे समझ में नहीं आ रहा ये क्या हो सकता है, इसको लेकर देखता हूँ फिर पता चलेगा। अरे भाई साहब ये तो हैरी की सॉक्स है, मतलब Shinchan के पापा के सॉक्स जो बहुत ज़्यादा ही बदबूदार होते हैं। और भाई ये सब के चक्कर में अपन ने तो शीरो को ढूंढना ही बंद कर दिए, इसलिए मैं अब ढूंढूंगा शीरो को गार्डन में। गार्डन में हो सकता है शीरो। और यहाँ पे भाई शीरो तो नहीं, मगर बहुत सारे buri buri zaemon है यार, इन लोग मेरे को मारने के लिए फिर आ गए यार। ये लोग ढंग से गेम भी नहीं खेलने देते यार, बार बार आ जाते हैं। एक गेम भी मैं अच्छे से फिनिश नहीं कर पा रहा और ये लोग फिर आ जाते हैं। चलो हमारे पास तो कुछ शक्तियाँ हैं जो इन शक्तियों का इस्तेमाल अभी हम नहीं करेंगे। और पहले तो हम ये चिल्लर बटोर लेते हैं पाँच पाँच रुपये के, कितने रुपए के नहीं पता। और भाई यहाँ तो कैक्टस भी यार, यहाँ से पहले तो निकलना पड़ेगा। लगता है मुझे अपनी पावर का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा।
एक्शन बीम।
और हमारी सोलर बीम का इनके ऊपर भाई कोई भी असर नहीं हो रहा, क्या पता इन लोग क्या खा के आते हैं।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
इन सभी को ना कोई काम धंधा नहीं है, मेरे पीछे लगे हैंगे, बेरोजगार हैं साले। अब इन सभी को बताना पड़ेगा मेरे पास कौन सी पावर बची है। आओ भाई एक एक करके आना, मैं सबको मारूंगा। अरे बाप रे, ये मेरे को ही मारने लगा। यहाँ से पहले तो निकलो यार, नहीं तो इन लोग यहीं पे खत्म कर देंगे। और यहाँ मेरे को कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा, मैं कहाँ से निकला जा रहा हूँ कहाँ से नहीं। अरे यह हमारा buri buri zaemon तो कुछ काम का नहीं है, बस मुझे देख रहा है पिटते हुए और कुछ मेरी मदद भी नहीं कर रहा है। अब लगता है मेरे कोई बचने के चांस नहीं है, लोग मुझे चारों तरफ से घेर लिया और एक एक करके सब मारे जा रहे हैं।